Bom bom body in my rum tone pace, tang the rum bom body in my lung dung days, stand the rung ding ding and um dum bam bang ding bong bong dingy bingy bong bong bang. काफ़ी लोग जानना चाहते हैं कि रैप में फ्लो किस तरह से बनाएँ और किस तरह से बीट के साथ एकदम मिल के रैप करें। मुझे काफ़ी लोग मैसेज करते हैं कि पाजी इसके बारे में हमें कुछ बताओ। मैं बहुत देर से ये वीडियो बनाना चाह रहा था बट पता नहीं क्यों नहीं बनाई, पता नहीं, बट आज वो दिन आ चुका है जब हम इसके बारे में बात करेंगे। So rap flows and how to catch a beat. What is up everyone, welcome back to the channel. मेरा नाम है हैरी और आज बहुत ही ज़रूरी टॉपिक जो आप लोग जानना चाहते थे, बहुत देर से मुझे मैसेजेस कर रहे थे कि पाजी किस तरह से रैप का फ्लो सही किया जाए और परफेक्ट किया जाए। बहुत से लोग मुझे अपना रैप भेजते हैं, अपना क्लिप भेजते हैं और कहते हैं पाजी रिव्यू करो, बताओ हम ठीक जा रहे हैं कि नहीं। तो उसमें जो मुझे सबसे ज़्यादा मेन जो इम्पोर्टेंट चीज़ मिसिंग लगती है वो है एक प्रॉपर फ्लो। टाइमिंग के ऊपर होना बहुत ज़रूरी है। लोग टाइमिंग के ऊपर रैप नहीं कर रहे और यही प्रॉब्लम है कि वो अच्छा नहीं लग रहा सुनने में। बीट कहीं जा रही है और आपकी वर्स या आपका रैप कहीं और जा रहा है। स्पीड में जो फ़र्क आ रहा है ये नहीं आना चाहिए। बिल्कुल टाइमिंग के ऊपर हमें रैप करना है। जो अपना रिदमिक फ्लो है रैप का, जो हमारे बीट के साथ चलेगा, इसको कैसे परफेक्ट करना चाहिए टाइमिंग के हिसाब से, जिसे हम इंडियन म्यूज़िक में या नॉर्मल हिंदी लैंग्वेज में लय भी कह देते हैं कि एक लय में रह के रैप करना, बेसिकली टाइमिंग के हिसाब से टाइमिंग के अंदर रह के रैप करना, तो वो चीज़ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़, अपनी बीट पे हमेशा अटेंशन दो, उसको ध्यान से सुनो, फोकस करो कि उसकी टाइमिंग किस तरह से है। अब टाइमिंग को समझने के लिए बहुत ही सिंपल एक चीज़ है, आपको सिर्फ बीट के ऊपर करनी है काउंटिंग वन टू थ्री फोर। जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियोस में आपको बताया था किस तरह से हम बार्स को काउंट करते हैं, बस उसी तरीके से आपको काउंटिंग करनी है वन टू थ्री फोर, और बीट के साथ काउंट करोगे तो आपका जो माइंड है वो बीट को कैच कर लेगा, वो पकड़ लेगा और वो टाइमिंग माइंड में बैठ जाएगी। अब ये किस तरह से होगा मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा। मैं यहाँ पे प्ले करूंगा एक बीट और हम उसके साथ करेंगे काउंटिंग। बहुत ही सिंपल एक्सरसाइज है, आप मेरे साथ कर सकते हो। So let's play the beat. अब ये बीट जो हमारी चल रही है, हमें इसके साथ काउंटिंग करनी है। One two three four, one two three four, one two three four, one two three four. तो जब आप ये काउंटिंग करते जाओगे अपनी बीट के साथ तो आपका जो माइंड है उसको पकड़ लेगा, मतलब उसके साथ रिदम में आ जाएगा। तो बेसिकली जो आपका दिमाग है उसको बीट के साथ ये चीज़ उसको रिदम में लानी है। एक और चीज़ हेल्प करेगी, अपने हेड को साथ में नोट करो। जब आप काउंटिंग कर रहे हो तो इस तरह से आप उसको नोट करोगे बीट के साथ तो वो उस चीज़ को पकड़ लेगा। वो टाइमिंग जो होगी बीट की तो उसके साथ वो उसे कैच कर लेगा। तो हम ये चीज़ ट्राई करते हैं विद द काउंटिंग.
One two three four one two three four one two three four one two three four. अभी आपने देखा जो हमारी स्पीड है वन टू थ्री फोर। तो इसको रिपीट करते रहो जब तक आपका माइंड जो है बीट के साथ एकदम सिंक में ना आ जाए, एकदम मिल ना जाए, आपको समझ आ जाए कि वो रिदम जो है, जो स्पीड है उसकी किस तरह से चल रही है। और आप साथ में हेड नॉट कर सकते हो जिससे आप उस चीज़ को पकड़ लोगे। सो बीट को आप पकड़ लो और वन टू थ्री फोर वाली एक्सरसाइज से आप अपने माइंड को समझा दो कि ये स्पीड पे चलना है, तो उसके हिसाब से आपको ईजी रहेगा। अब इस एक्सरसाइज को थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग बनाते हैं। हम जो वन टू थ्री फोर कर रहे हैं उसमें और नंबर्स ऐड कर देंगे। तो किस तरह से ऐड करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। I will play the beat. One two three four, one two three four, one one two two three three four four, one one two two three three four four, one one two two three three four, one one two two three three four four. ये वाली एक्सरसाइज भी आप रिपीट करो ताकि आपको जो है आपका माइंड समझ जाए कि वन और टू की पोजीशन क्या है, उसके बीच में जो स्पेस है हम उसको भी नंबर से कवर कर रहे हैं। बट जो वन टू के बीच में वन ही बोल रहा था मैं, तो हमें जो one one two two three three four four, इससे हमारी जो माइंड अगेन हमारा ट्रेन हो जाएगा, वो स्पीड को पकड़ लेगा। तो ये एक्सरसाइज करते रहो, बीट के साथ अपनी जो काउंटिंग है उसको चलाते रहो और उससे क्या होगा, आपका माइंड एकदम फिक्स हो जाएगा उस टेम्पो पे। अब इस एक्सरसाइज को थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग करेंगे, इसमें और नंबर्स ऐड करेंगे। पर आप सोच रहे होगे यार already one one two two ये चल तो रहा है, इसमें और क्या ऐड हो सकता है, कैसे ऐड होगा, मे बी स्पीड फास्ट हो जाए। तो चलो करके देखते हैं, बिकॉज करके ही पता चलेगा। So let's play the beat. One two three four, one two three four, one one two two three three four four, one one two two three three four four, one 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 two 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 three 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 four four four, one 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 two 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 three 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 four four, one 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 two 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 three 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 four four four, one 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 two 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 three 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 four four four. तो आपने देखा किस तरह से मैंने जब नंबर्स ऐड किए उसके अंदर और ज़्यादा, तो वो जो फ्लो था मेरा थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो गया और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया, उसमें चेंजेस आ गए, उसमें वेरिएशंस आ गए। बट आपने ये चीज़ नोटिस की होगी कि मेरी जो वन और टू और थ्री और फोर की जो पोजीशन जहाँ पे मैं उसको शुरू में काउंट कर रहा था, जब मैं अकेले उनको काउंट कर रहा था, वो पोजीशन नहीं हिली, उसके बीच में मैंने वो नंबर्स ऐड किए। तो वन टू थ्री फोर जो मेरा सबसे पहले वाला initial one two three four था वो वहीं पे है, बट उसके बीच में मैंने और नंबर्स ऐड कर दिए। तो इस तरह से जो फ्लोज को आप क्रिएट कर सकते हो बेसिकली। जब मैं कर रहा था सिंपल वन टू थ्री फोर, वो तो सिंपल था। उसके बाद जब मैंने उसमें नंबर्स ऐड किए, तो जब मैं उसको बोल रहा था, जब उसमें को परफॉर्म कर रहा था, तो आपने देखा होगा मेरी आवाज़ में भी चेंजेस आ रहे थे, मेरा फ्लो भी एक तरह का क्रिएट हो रहा था। One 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 two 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 three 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 four four four, one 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 two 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 three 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 four four four. अब इस तरह से हम फ्लोज भी क्रिएट कर सकते हैं इसी पैटर्न में, इसी रिदम पैटर्न में।
आपको कुछ नहीं करना, इनमें वर्ड्स को डाल देना। जो आप लिख रहे हो अपनी पोइट्री या अपना रैप लिख रहे हो, आप उनको इन फ्लोज में ढाल सकते हो। कुछ नहीं करना, जो वर्ड्स हैं उनको इस रिदमिक पैटर्न के अंदर फिट कर देना है। इस तरह से आप इंटरेस्टिंग फ्लोज क्रिएट कर सकते हो, बट बीट के अंदर रह के, मतलब उस टाइमिंग के अंदर हमेशा हमें पकड़ के उसको रहना है। अब हमारा जो सेकंड पैटर्न था one one two two three three four four, अब ये भी एक तरह का फ्लो बन रहा है। ना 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 ना, तो इस तरह से जो ये जो रिदमिक पैटर्न बन गया, इसके अंदर भी वर्ड्स फिट हो सकते हैं। इसके अलावा जो तेज वाला था ना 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 one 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 two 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 three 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 four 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 ना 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 ना, तो इसके अंदर भी वर्ड्स फिट हो सकते हैं। मतलब आप देखो पॉसिबिलिटीज बहुत ज़्यादा है, आप इसको एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। बट जो वन टू थ्री फोर जो सिंगल वाले हैं वो किक और स्नेयर के ऊपर ही काउंट होंगे, जो मैंने इनिशियली बताया था। मैं एक बार फिर बताता हूँ, one two three four, one two three four. इसको एक्सरसाइज को करो, बहुत हेल्प करेगी। अब एक और इंटरेस्टिंग चीज़ मैंने देखी है, काफ़ी रैपर्स क्या करते हैं, बीट चला लेंगे, उसके ऊपर ऐसे बकवास करेंगे। <laughs> बकवास का मतलब जो भी मन में आ रहा है वो बोलना है, कुछ उसमें वर्ड्स होने नहीं चाहिए, कुछ नहीं होना चाहिए, बस बला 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 करते रहो। उससे क्या है, फ्लोज क्रिएट हो जाते हैं कई बारी, और बाद में उसमें वर्ड्स को फिट कर दो। तो किस तरह से वो बकवास करनी है मैं आपको दिखाता हूँ करके। Bala da da ba da dem Bombay, da da gum ba da da di yum ba lang dang day. Tickety buckety bow, sickety buckety buckety bow, diggity giggity gay, diggity giggity giggity da, diggity bum bum ba la di yum ba run dang dang day, Sang dang bum radi yum a four pound day, time of long time body yum a long time bay, dang it gang dang zaggity buckety bum bum bang negative buckety. तो सुनने में तो मैं बकवास कर रहा था, बट आपने देखा किस तरह से वो बीट में मैं फिट करने की कोशिश कर रहा था। ये बकवास हमें बता देगी कि हमारा फ्लो किस तरह से हो सकता है। हमें कुछ नहीं, हमें अलग अलग ऐसी रैंडम वर्ड्स फिट करने हैं, पोएट्री को फिट कर लेना है, अपने रैप को फिट कर लेना है। तो इस तरह से भी आप कर सकते हो, बीट लगाओ, उस पर बकवास करो, इस तरह से फ्लोज बनाओ। पहले माइंड में एक ऐसे मेलोडी सी क्रिएट कर लो, ऐसे रिदम सा क्रिएट कर लो, उसके बाद उसमें वर्ड्स फिट कर लो। ये टेक्निक भी काफ़ी प्रो रैपर्स यूज़ करते हैं, बट वो बताते नहीं। अब मैं आपको टेक्निक्स तो अलग अलग फ्लोज बनाने की बता रहा हूँ, बट मैं ये आपको सलाह दूंगा कि जब आप शुरू कर रहे हो तो सिंपल फ्लोज से शुरू करो, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों में जाने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी लोग मुझे Instagram पे मैसेज करते हैं और कहते हैं पाजी हमने फ्लो बनाया था, हमने ये क्लिप बनाया इस तरह से, देखो आप कैसा लग रहा है। अब होता क्या है, आप कॉम्प्लेक्स फ्लो बनाने के चक्कर में ऑफ बीट हो जाते हो, बिकॉज आपने बीट की प्रैक्टिस नहीं की, पहले बीट को काउंट नहीं किया, बीट को अपने माइंड के साथ सिंक नहीं किया, उसको मिलाया नहीं अपने माइंड के साथ। तो आपका माइंड जो है आगे पीछे चल रहा है। आपके माइंड को ये लगता है कि जो आपने रैप लिखा है उसको फटाफट से बोलना है, बट बीट पे कैसे बोलना है वो उसको पता नहीं, क्योंकि वो सिंक में ही नहीं है। तो ये प्रॉब्लम आती है। कितने ही लोगों के ऑडियो क्लिप्स मैंने सुने जो कि फास्ट रैप करना चाहते हैं और तेज़ फ्लो बना रहे थे, बट उस चक्कर में क्या हुआ, उनका फ्लो हो गया ऑफ बीट और वो तेज़ तेज़ बस कागज़ में से पढ़ रहे हैं और उनको ये नहीं ध्यान कि किस तरह से बीट पे बिठाना है उसको। तो बीट पे बिठाना आना चाहिए, जो हम जो बेसिकली फ्लो की जो बेसिक फाउंडेशन है, जो बुनियाद है फ्लो की, वो यही है कि टाइमिंग के ऊपर परफेक्ट आने चाहिए आपके वर्ड्स। जो आपका रैप है एकदम प्रॉपर फ्लो होना चाहिए, एकदम बीट पे फिट होना चाहिए। इनफैक्ट मैंने उनको मैसेज करके बोला, मैं क्या मुझे ऐसा लग रहा है आप कागज़ से पढ़ रहे हो, मतलब समझ ही नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है। उस चक्कर में इवन जो वो बोल रहे हैं उस पर ध्यान भी नहीं जाता। मतलब आप इतना तेज़ तेज़ बोल रहे हो, सांस लेने का भी टाइम नहीं है और लिख भी ज़्यादा लिया, उस ज़्यादा इतने मटेरियल को इतने सी बीट पे फिट भी करना है, उस बार में फिट करना है, तो कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो ऐसा मत करो, सिंपल चीज़ों से शुरू करो, सिंपल लिखो, छोटी छोटी लाइंस लिखो, उसको पहले फ्लो के अंदर बिठाओ, उसके बाद उसको कॉम्प्लेक्स करना। बट पहले सिंपल चीज़ों को समझना ज़रूरी है। हमेशा हल्की चीज़ से शुरू करो, कभी भी हमें फास्ट फॉरवर्ड जाके या एकदम कॉम्प्लेक्स चीज़ में हाथ नहीं डालना चाहिए, पहले सिंपल चीज़ को समझना चाहिए। धीरे धीरे जब आप प्रो हो जाओगे, आप प्रैक्टिस कर लोगे, आपको आदत हो जाएगी, आपका माइंड समझने लगेगा बीट को कि किस तरह से टाइमिंग है, किस तरह से उसको पकड़ना है। एक बार माइंड पकड़ने लग जाएगा, फिर फ्लो को कॉम्प्लेक्स कर सकते हो। बट शुरू में सिंपल सिंपल रखो चीज़ें, ट्रस्ट मी बहुत हेल्प होगी। ऑल्सो जब आप रैप कर रहे हो तो एटीट्यूड का ध्यान रखो यार। मतलब लोग क्या कर रहे हैं, रैप मतलब बोल रहे हैं कागज़ में से पढ़ के, मतलब ऐसे बस जैसे हम होता था ना स्कूल में टीचर बोलती थी बड़ी पढ़ो भाई, you know बाल भारती किताब में से चैप्टर नंबर फाइव पढ़ेंगे और बाकी सब बच्चे बैठे हैं आधे सो रहे हैं और वो एक बेचारा खड़ा होके बस बुक में से ऐसे पढ़ रहा है, मतलब वो उसमें कुछ एक्सप्रेशन ही नहीं है, कुछ एटीट्यूड नहीं है, कुछ स्टाइल नहीं है। तो इन सब चीज़ों का भी तो हमें ध्यान देना है, क्योंकि rap is not just you know reading एक पेज से, rap is also about attitude. उसमें एक स्टाइल भी होना चाहिए, एक अदा होनी चाहिए, आप किस तरह से रैप कर रहे हो। बस ये नहीं है कि कागज़ से पढ़ के फटाफट उसको बीट के ऊपर चिपका देना है और उसको टाइमिंग उतने से जगह में उसको बस बोल देना है, ऐसा नहीं होना चाहिए। रैप को फील करके करो। तभी मैं कहता हूँ सिंपल चीज़ें लिखो, ज़्यादा मत लिखो लाइनें बड़ी बड़ी, छोटी लाइनें लिखो बट उनको क्लियर बोलो, at least you know beat पे क्लियर सुनना चाहिए। और जब आप रैप कर रहे हो तो एटीट्यूड से करो, थोड़ा सा उसको मजे से, उसको मजा लेके करो। जिस तरह का गाना है, अगर वो सैड गाना है तो आवाज में वो दिखना चाहिए, वो सैडनेस आनी चाहिए। अगर वो हैप्पी गाना है तो आवाज में हैप्पीनेस और एक्साइटमेंट आनी चाहिए। अगर वो एटीट्यूड और गुस्से वाला गाना है तो आवाज में भी वो झलकना चाहिए। अगर वो आवाज में ही नहीं झलकेगा तो आप किस तरह से कनेक्ट करोगे अपनी ऑडियंस के साथ? ऑडियंस के दिल तभी छुओगे जब आवाज में भी वो चीज़ आएगी जो आपके गाने में आपने लिखी है। अब यहाँ पे एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मेरे पास दो तीन लाइन्स हैं जो मैंने लिखी हैं और मैं उनको आपको इस बीट के ऊपर रैप करके बताऊंगा किस तरह से फ्लो आप क्रिएट कर सकते हो। एक सिंपल सा फ्लो बनाएंगे। अब आपको मैंने बताया था जो काउंटिंग वाली जो एक्सरसाइज है, वन टू थ्री फोर, तो ये जो पॉइंट्स हैं वन टू थ्री फोर, ये चार पॉइंट्स हैं हमारे जहाँ पे हमने काउंट किया था। आप एक और इंटरेस्टिंग चीज़ कर सकते हो, इन चार पॉइंट्स के ऊपर जो वर्ड्स आएंगे उन पे ज़्यादा स्ट्रेस डालो। मतलब जो भी वर्ड इन पॉइंट्स के ऊपर आएगा जब आप रैप करोगे तो उनके ऊपर एक स्ट्रेस डाल दो, अलग से उसको ज़ोर से बोलो या उसको एक डिफरेंट तरीके से बोलो, तो वो आपका जो है फ्लो बन जाएगा। सो बीट मैं प्ले करूंगा और साथ में मैं उन लाइंस को बोलूंगा। पहले सिंपल बोलते हैं, उसके बाद वो स्ट्रेस वाली जो टेक्निक है वो ट्राई करेंगे।
ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆ ਜੋੜ ਮੈਂ, ਅੰਦਰੋਂ ਲਿਆ ਖੁਦ ਨੂੰ ਵੀ ਤੋੜ ਮੈਂ, ਜੋ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਖੁਦ ਨੂੰ ਉਹ ਵਹਿਮ ਸੀ ਮੇਰਾ, ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਤੋਂ ਪਰੇ ਨਿਕਲਿਆ ਕੁਝ ਹੋਰ ਮੈਂ। तो मेरी लाइन है इस तरह से है। अब मेरे माइंड को ऑब्वियसली पता है कि ये बीट के ऊपर कैसे करना है। आपने देखा मेरी बीट बिल्कुल मैंने जो रैप किया वो बिल्कुल ऑफ बीट नहीं किया, बिकॉज मेरे माइंड को जो वन टू थ्री फोर वाली टेक्निक है इतनी बार मैं कर चुका हूँ, मेरे माइंड को पता है कि वो बीट कैसे कैच करनी है। अब जो वर्ड्स के ऊपर स्ट्रेस डालने वाली टेक्निक है मैं आपको बताऊंगा। मैं यहाँ पे पंच इन करूँगा वन टू थ्री फोर, ताकि आपको पता चल जाए कि वो वन टू थ्री फोर वाले स्पॉट्स कौन से हैं। तो ये जब ये पंच यहाँ पे हिट करेगा और वो पॉइंट आएगा तो मैं उस वर्ड पे स्ट्रेस डालूंगा जो मैं वर्ड बोलूंगा अपने रैप का। सो ट्राई करके देखते हैं। ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆ ਜੋੜ ਮੈਂ, ਅੰਦਰੋਂ ਲਿਆ ਖੁਦ ਨੂੰ ਵੀ ਤੋੜ ਮੈਂ, ਜੋ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਖੁਦ ਨੂੰ ਉਹ ਵਹਿਮ ਸੀ ਮੇਰਾ, ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਤੋਂ ਪਰੇ ਨਿਕਲਿਆ ਕੁਝ ਹੋਰ ਮੈਂ। तो आपने देखा किस तरह से मैंने स्ट्रेस डाला उन वर्ड्स पे और वो एक अलग सा फ्लो बन गया। तो इस तरह से आप अलग-अलग चीज़ें ट्राई कर सकते हो, बट जो वन टू थ्री फोर वाली जो पैटर्न है, जो एक्सरसाइज उसके अंदर रह के और अलग-अलग इंटरेस्टिंग फ्लोज क्रिएट कर सकते हो। इसके अलावा जब आप रैप लिख रहे हो तो एक चीज़ का और ध्यान रखना, जब आप लिख रहे हो इतनी लंबी लंबी लाइनें मत लिखो कि जब आप उसको रैप करोगे तो सांस लेने की भी जगह नहीं है। कई लोगों के साथ ये प्रॉब्लम हो जाती है, इतनी बड़ी बड़ी लाइनें लिख दी, एंड तक वो लाइन चल रही है, उसके बाद एकदम से अगली लाइन भी आ गई, सांस लेने का समय ही नहीं मिला। तो सांस ज़रूर लो भाई, सांस नहीं लोगे तो मर जाओगे। तो रैप के अंदर सांस लेना बहुत ज़रूरी है। स्पॉट्स छोड़ दो, लाइनें छोटी लिख लो, एक आधा वर्ड हटा लो ताकि वो सांस वहाँ पे फटाफट इतना सा ले लो, ताकि रैप आपका <laughs> फ्लो में भी रहे और सांस भी लेते रहो, सांसें चलती रहें। तो गाइज मुझे उम्मीद है कि आपको रैप के फ्लो के बारे में और कैसे बीट को पकड़ना है इसके बारे में पता चल गया होगा। आपको कुछ और अगर डाउट्स हैं तो मुझे आप Instagram पे मैसेज कर सकते हो। मेरा Instagram है 5iveSkilla, मुझे वहाँ पे मैसेज करो। सबसे पहले फॉलो करो, अगर आप फॉलो नहीं कर रहे मुझे फॉलो करो, डीएम करो, मुझे कुछ भी पूछना चाहते हो आप पूछ सकते हो। और जो मैंने आज आपको टेक्निक बताई इसको ज़रूर ट्राई करना। One two three four simple count करना है, बीट के साथ काउंट करना है, हेड नॉड करना है, उसके अंदर नंबर्स और ऐड करने हैं और अलग-अलग जो फ्लोज हैं क्रिएट करने हैं और अपने जो वर्ड्स हैं उनको वन टू थ्री फोर वाली पोजीशन पे स्ट्रेस करके देखना है कि किस तरह से वो रिदमिक पैटर्न बन रहा है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज इस चीज़ से आपको आने वाली वीडियोस का पता रहेगा। जब वीडियोस आएंगी आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी। और हाँ, बेल बटन दबाना मत भूलना, बिकॉज उसके बिना नहीं आएंगी। वो अगर दबा होगा, वो अगर टिक्ड होगा, अगर आपने बेल बजा रखी होगी तो ही मेरी वीडियो बेल बजाएगी आपके फ़ोन पे। सो वो चीज़ ज़रूर कर लेना। सो म्यूज़िक सुनते रहो, अच्छा म्यूज़िक सुनो और अच्छे म्यूजिक से इंस्पिरेशन लो। और फ्लो किसी का कॉपी मत करना, अपना फ्लो बनाओ। कभी भी किसी को कॉपी नहीं करना लाइफ में। हमेशा ओरिजिनल चीज़ ही बिकेगी, ओरिजिनल चीज़ ही लोगों ने पसंद करनी है। करने से होगा, हिम्मत नहीं हारनी, करते रहो। Practice, practice is everything, practice. Alright guys, that's it for today. I hope you guys enjoyed this video. आज की वीडियो को यहीं खत्म करते हुए मैं लेता हूं आपसे इजाजत और मिलूंगा अगले हफ्ते एक नई वीडियो के साथ। टाइम आ गया मेरे क्लोजिंग डायलॉग का। Thank you so much for watching and I will see you in the next one.